नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shiksha Academy के इस नए वीडियो में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इतिहास की एक बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज। ठीक है दोस्तों, इस सीरीज के माध्यम से हम संपूर्ण इतिहास का सिलेबस कवर कराने जा रहे हैं। तो दोस्तों, यह अभी पार्ट वन है और पार्ट पहले में हम जान लेते हैं इतिहास का परिचय, यानी कि इतिहास है क्या, इतिहास में क्या पढ़ा जाता है और कैसे पढ़ें। दोस्तों चलते हैं और जान लेते हैं कुछ इसकी महत्वपूर्ण जानकारियाँ। ठीक है दोस्तों, इतिहास किसे कहते हैं या फिर इतिहास का अध्ययन क्या कहलाता है। ठीक है, तो यह जान लेते हैं इतिहास के अंतर्गत उन सभी घटनाओं का अध्ययन किया जाता है जो घटनाएं घट चुकी होती हैं। ठीक है, इतिहास के अंतर्गत उन सभी घटनाओं का अध्ययन किया जाता है जो घटनाएं घट चुकी होती हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि वर्तमान से पहले जो भी घटनाएं घट चुकी होती हैं वह सब आज यानी वर्तमान का इतिहास कहलाती हैं। ठीक है, इसके बाद जान लेते हैं दोस्तों इतिहास शब्द जिसे इंग्लिश में history कहा जाता है। इतिहास जैसे इंग्लिश में क्या history कहा जाता है। दोस्तों यह जो history शब्द है यह यूनानी शब्द हिस्टोरिया से बना हुआ है। ठीक है, हिस्टोरिया से बना हुआ है और हिस्टोरिया का अर्थ होता है अन्वेषणों से प्राप्त ज्ञान। ठीक है, हिस्टोरिया का क्या अर्थ होता है? अन्वेषणों से प्राप्त ज्ञान। ठीक है, इसके बाद हम जान लेते हैं इतिहास के जन्मदाता के बारे में। तो दोस्तों इतिहास के जन्मदाता हैं हेरोडोटस को माना जाता है। इतिहास का जन्मदाता कौन है? हेरोडोटस है। ठीक है, यह दोस्तों कहाँ यूनान के एक प्रसिद्ध इतिहासकार थे। ठीक है दोस्तों, इनका नाम एक और मिलता है दोस्तों, इनको संस्कृत, इनका संस्कृत नाम है हरिदत्त। किसको? इनको हरिदत्त के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, यह जो हेरोडोटस हैं, एक हेरोडोटस हैं, इनको जन जनक, इतिहास का जनक या इतिहास का पिता की संज्ञा एक रोमन दार्शनिक थे जिनका नाम था सिसरो। दोस्तों सिसरो ने इनको प्रदान की थी। ठीक है, सिसरो ने, ऐसा ही बोल सकते हैं आपकी, सिसरो ने हेरोडोटस को इतिहास का जनक या पिता की संज्ञा प्रदान की थी। ठीक है, इसके बाद जान लेते हैं कि इतिहास आखिर क्या है, इतिहास को कितने चरणों में बांटा गया है। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं इतिहास को पढ़ने के माध्यम से तीन भागों में बांटा गया है। ठीक है, पहला है प्रागैतिहासिक काल, या इसे भी आप पाषाण काल बोल सकते हैं। दूसरा है आद्य ऐतिहासिक काल और तीसरा है ऐतिहासिक काल। ठीक है, अब दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं पहले स्थान की। तो दोस्तों इसको भी चार भागों में बांटा गया है। ठीक है, पहला है पुरापाषाण काल, दूसरा है मध्यपाषाण काल और तीसरा नवपाषाण काल और चौथा है ताम्रपाषाण काल। ठीक है दोस्तों, इनको जो प्राग प्रागैतिहासिक काल है इसको चार भागों में डिवाइड किया गया है। दोस्तों इन चार भागों में इसको बहुत ही डिटेल से हम आपको अध्ययन कराएंगे, ठीक है, अगले आने वाले वीडियो में। इसके बाद बात करते हैं नंबर दो की आद्य ऐतिहासिक काल की। दोस्तों इसको दो भागों में बांटा गया है। पहला है सिंधु घाटी सभ्यता, इसके बाद दूसरा है वैदिक सभ्यता। ठीक है दोस्तों, यह आद्य इतिहास जो आद्य ऐतिहासिक काल है इनको प्रमुख दो भागों में बांटा गया है। दोस्तों इनको भी बहुत ही महत्वपूर्ण है यह दोनों टॉपिक, और इनको इनकी इनकी जो आप आगे अध्ययन करने वाले हैं बहुत ही बारीकी से इनका अध्ययन करेंगे। ठीक है दोस्तों, दोस्तों वैदिक सभ्यता है इनको भी कितने दो चरणों में बांटा गया है। कौन कौन से दो भाग हैं? एक है ऋग्वैदिक काल और दूसरा है उत्तर वैदिक काल। ठीक है दोस्तों, यह बहुत ही ज़्यादा प्रमुख चैप्टर रहेंगे आपके आगामी वीडियो में, ये आप इनको देखना ना भूलें। ठीक है दोस्तों, इन सभी चैप्टरों को बारी बारी से सबको कवर किया जाएगा और बिल्कुल बारीकी से बारीक चीज़ या फिर पॉइंट आपको क्लियर कराया जाएगा। ठीक है, इसके बाद दोस्तों तीसरे नंबर की बात करें ऐतिहासिक काल के बारे में। तो, तो ऐतिहासिक काल को तीन भागों में बांटा गया है। ठीक है, कौन सा? पहला भाग है प्राचीन इतिहास, दूसरा है मध्यकालीन इतिहास और तीसरा है आधुनिक इतिहास। ठीक है दोस्तों, यह दोस्तों प्रमुख प्रमुख मैंने आपको चैप्टर बता दिए। इसके अंतर्गत हम आपको संपूर्ण इतिहास कवर करवा देंगे, यानी कि साठ लगभग साठ से सत्तर वीडियो में आपका संपूर्ण इतिहास कवर हो जाएगा। और दोस्तों इसमें बहुत ही बारीकी से हम आपको संपूर्ण इतिहास का जो भी सिलेबस है इसमें कंप्लीट करा देंगे। लगभग दो से तीन माह का समय लगेगा। ठीक है दोस्तों, दोस्तों इसी के साथ आप यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब इस सीरीज़ को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों तब तक के लिए दोस्तों बाय।